हेलो एवरीवन तो एक बार कल का जो थोड़ा सा समझ नहीं आया होगा कंफ्यूज हो गए होंगे, वो समझ लो। उसके बाद हमें फुल वेव रेक्टिफायर करेंगे, ठीक है? उसमें भी सारी ये टर्म्स दोबारा आएँगी जो जो हमने निकाला। ओके तो एक बार देखना, ये हमारी फूरियर थ्योरम से ये इक्वेशन थी। इसमें हमने ए नोट की वैल्यू ये निकाली ए एन की वैल्यू हमारे पास आई two I M equal to pi upon pi into one upon n plus one होती है, ठीक है? और बी एन की वैल्यू हमारे पास आई I am by two जब एन इक्वल टू वन हो, ठीक है? और B n equal to zero जब n equal to not equal to one हो। मतलब ओनली वन एन बराबर वन के लिए ही हमें इस टर्म्स की वैल्यू मिलेगी, बाकी अदरवाइज़ ज़ीरो होगी हमेशा। इसमें क्या है? एन इक्वल टू ओड के लिए तो ज़ीरो होगी, ये इसकी कंडीशन है, ठीक है? बाउंड्री कंडीशन समझ लो, कुछ भी समझ लो, कंडीशन है इसकी, इस पर अप्लाई करनी है। एन इक्वल टू ज़ीरो होगा उस टाइम पे हमें, sorry, n equal to odd होगा उस टाइम पे हमें ए एन की वैल्यू ज़ीरो मिलेगी, जो हमने पीछे कल समझ लिया था, ठीक है। और एन इक्वल टू इवन होगी उस टाइम हमें इस, इसकी वैल्यू मिलेगी, ठीक है। तो एक बार हम इसमें वैल्यू पुट करते हैं सीधे सीधे, I equal to A naught की I m by pi plus A n की वैल्यू पुट करते हैं हम ये two I m by pi one upon n plus one cos n omega t. Limit क्या हो जाएगी when n equal to odd, मैं ओड लिख लेती, सॉरी इवन लिख देती हूँ डायरेक्ट, इवन होना चाहिए, n equal to even. Odd के लिए तो हमें ज़ीरो मिलेगी, तो ये पूरी टर्म ओड के लिए जो एन इक्वल टू ओड होगा उसके लिए ज़ीरो हो जाएगी, ठीक है। नेक्स्ट हम समझे एन इक्वल टू वन के लिए, ओनली वन के लिए क्या मिलेगी हमें, I m by two sine n omega t, only n equal to one के लिए। Otherwise n equal to two हुआ, थ्री हुआ, फोर हुआ, उसके लिए तो ज़ीरो हो जाएगी। तो ये हमें मिलती है। अब इसमें एन की वैल्यू पुट करते हैं, एन की वैल्यू पुट करेंगे I m by pi plus n की वैल्यू क्या, इवन होनी चाहिए, इवन होगी तो टू फोर सिक्स एट ऐसे समथिंग करेंगे। एक चीज ध्यान रखना, ये हमें नेगेटिव साइन के साथ मिलती है, ठीक है। तो नेक्स्ट हम करेंगे एन की वैल्यू टू पुट करें, टू करेंगे तो यहाँ से टू प्लस वन थ्री हो जाएगा, तो माइनस के साथ आएगा minus two I m by three pi, n की वैल्यू टू थी कोस टू ओमेगा टी।
माइनस, क्योंकि माइनस साइन है इस वजह से माइनस। एन की वैल्यू फोर पुट करो, फोर पुट करेंगे यहाँ से तो एन की वैल्यू क्या आ जाएगी, two I M by five, four plus one five pi cos four omega T. और आगे की टर्म लिख सकते हैं हम माइनस, अगर सिक्स पुट करेंगे तो यहाँ तो सेवन हो जाएगा, तो two I M by seven pi cos six omega T plus minus, ऐसे टर्म आती जाएँगी, ठीक है। जब जब हम इवन नंबर रखते जाएँगे हमारे पास टर्म्स मिलती जाएँगी। अब हम इसके लिए पुट करेंगे एन बराबर वन के लिए ही हमें वैल्यू मिलेगी। अब एन बराबर वन पुट करेंगे तो इसमें प्लस एन बराबर वन किया I am by two, N बराबर वन करेंगे तो साइन ओमेगा टी, तो हमें इसके लिए तो एक टर्म्स मिलेगी, बाकी के लिए तो जीरो हो जाएगा, एन इक्वल टू वन के लिए मिलेगा। अब आए समझ में, कल कंफ्यूज हो गए होंगे तो। अब हमें टोटल आई क्या मिलेगा, I am अगर सब में से कॉमन लें तो क्या मिल जाएगा, वन बाई पाई, इसको हम आगे ले लेते हैं क्योंकि ये आगे जाती जाएगी टर्म्स, तो इस वजह से इसको पहले लिखा one by two sine omega T, यहाँ से क्या आएगा माइनस I am बाहर हो गया, two by three pi cos two omega T minus two by five pi cos four omega T minus two by seven pi cos six omega T plus minus आते जाएँगे सारे टर्म्स एन बराबर इवन के लिए, ठीक है। तो I equal to हमें ये मिलती है, जो टोटल आई मिलेगी वो ये मिलेगी, ठीक है। अब बिल्कुल क्लियर है सब कुछ। अब हम नेक्स्ट इस जो इक्वेशन है इसमें क्या डिफाइन करें, इसमें हम डिफाइन करेंगे जो फर्स्ट पद है, जो फर्स्ट पद है हमारा I am by पाई, ये डीसी वैल्यू को डिफाइन करता है, ठीक है। तो ये डीसी वैल्यू को डिफाइन करता है। और जो सेकंड पद हमारा, ये वाला सेकंड पद है, वो इनपुट जो अल्टरनेटिव वोल्टेज है उसकी आवृत्ति के बराबर I am by two के बराबर मिल रहा है। उसमें भी जो एसी उसकी आवृत्ति I am by two मिल रही थी, जो करंट थी वो I am by two मिल रही थी, उसके बराबर होता है, ठीक है। और जो शेष अन्य पद हैं, ये सारे अन्य जो पद हैं वो हमें हार्मोनिक फॉर्म में मिलती है, ठीक है। ये harmonic two omega T, four omega T, six omega T, ये हमें हार्मोनिक जो आ, उसकी फॉर्म में मिलती है, हार्मोनिक फॉर्म में मिलती है।
ठीक है? अब नेक्स्ट हमारा टॉपिक होगा फुल वेव rectifier. ये यहाँ तक half wave rectifier खत्म है। सेम इसी प्रकार सारी चीज़ जो इसमें निकाली है वो हम फुल वेव rectifier के लिए निकालेंगे। तो इसको एक बार रिवाइज कर लेना, ठीक है? तो कल हम फुल वेव rectifier स्टार्टिंग से करते हैं। ओके? तो करते हैं कल।